वो भाई साब क्या विव एदर का देख रहा है आप माशाला यह फीचर मीजियम है यह एमरेट्स टावर है और यह मैट्रो है बहुत ही प्यारा नजारा है आगे चलते हैं और भी दिखाएंगे आपको इससलाम वालेकुम वेलकम बैक टू मैं न्यू ब्लॉग चलते हैं आज इस फीचर ऑफ मीजियम दिखाते हैं आपको आगे वीडियों बने रही लश्ट तक यह है सेकंडे इद का और बहुत ज्यादा है मैट्रों में बहुत ज्यादा भीड़ है यार देख सकते हैं नहीं देख भीड बहुत ज्यादा है मैट्रों भी फुल थी इसलिए हमें दू लेना वही सबसे पहले आपको बुर्जमान के लिए फिर बुर्जमान से आप ट्रेन लेंगे उससे आप आएंगे इमरेट्स टावर इसके बाद आप फीचर ऑफ मीजियम आ सकते हैं मैट्रों के अंदर और यह है फीचर ऑफ मीजियम यह सेक्जाइद रोड अभी हम जाते हैं फीचर ऑफ मीजियम की अपोजिट साइट में इधर से हम थोड़ी बीडियो बनाएंगे उसके बाद जाएंगे हम दूसरी साइट में माशालला बहुत ज्यादा प्यारा ब्यू इदर का देख सकते हैं यह मैट्रों है यह सेक्जाइद रोड है जो आप वीडियो में अ इद का सेकिंड और चुटी का भी लास्ट दे तो हमने सोचा क्यों आज कहीं चलते हैं कुछ एक सांदर ब्लॉक बनाया जाए तो इसलिए हम यहां आए थे तो देखते रहना बढ़े रहना वीडियो में लास्ट तक मजा आने वाला है बहुत ज्यादा पोजिशन से इसका को हम व्यू चैक कर आएंगे इधर से इधर से यहां से जाएं से वहाँ से लेफ्ट से राइट से हर तरह से देख सकते हैं हर तरह से आपको व्यू चैक कर आएंगे गाड़ी भी देख रहे हैं क्या बात है लोकेशन के साब से गाड़ी भी अच्छी खड़ी है इदर यहां कभी भी नहीं आया ते मतलब मेट्रो से बहुत देखा था यह विए लंबा रास्ता है जो हम अंदर से जा रहे हैं यहां से देखो मगर प्यारा भी बनाया हुआ है यह साइट से लोग सामने से लोग आ है रहे हैं वाहम इतर से जा रहे हैं तो मतलब से आने-जाने की रास्ता है तो चलते आगे दिखाएंगा आपको यहां से हम आ गए हैं बह CornelHere Sightि और यह सामने है आपके म्यूजियम और यहां पर क्राउड बहुत है क्योंकि इद का सैकिंड है मैंने आपको बताया था तो यहां सब लोग फोटो बगारा ले रहे हैं वीडियो बना रहे है तो बहुत ज्यादा है टेख सकते हैं आप बहुत प्यारा व्यूर जी हम रॉंग साइ अब दुनिया भर में पॉपलर है एक से नेट्स लेवल गाली इस पर जाती है देख सकते हैं और यह भी बहुत प्यारा है और यह तो है फिर प्यारा देख सकते हैं आप है अपनी साइड पर आ गए हैं तो यह सामने है इसका इंट्रेंस म्यूजियम का यहां सारे लोग अं बहुत ज्यादा प्यारा नजारा है यहां का बहुत ज्यादा भीड़ है कि यह म्यूजियम है पूरा काफी बड़ा बना हुआ है लगता है फोटो में वीडियो में देखने के लिए मगर बहुत बड़ा है और यह सामने बुरसलीपा लोग मुजियम के अंदर जाने लगे हैं देखते हैं इंट्री होगी या नहीं होगी क्योंकि जो पर्सनल टिकेट होता है वो तो हमने नहीं लिया है जो नॉर्मल गूमने के लिए होता है उदर जा रहे हैं बस तो देखते हैं बैसे नॉर्मली इद के अलावा कभी आप यहां आओगे तो आप अंदर जा सकते हो एसी जो बार-बार अंदर से जो बार-बार का एरिया होता है वहां आप भूम सकते हो डॉल्पिन बगएरा दिखा जाती है अगर अभी इन लोगों ने इंटर नहीं करने दिया नॉर्मल डेस में आप यहां से आप बिन टिकेट के भी अंदर जा सकते हैं जहां से सिक्यूर्टी अभी अलाव नहीं कर रहा है क्योंकि कल इद थी तो इद की छुटियां चल रही है तो अभी यह लोग यहां से अंदर न आपको दिखाएंगे तो फिलाल तो नहीं जाने दिया इन लोगों ने तो अभी हम लोग जा रहा है रूम पर यहीं हम वीडियो को करेंगे एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें कमेंट करके बताएं गर्मी देख रहे ना आप इतनी गर्मी वी है तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं बाई बाई टेक क्यार अल्लाहाफिज